नमस्कार, स्वागत है आप सभी का AReal News में। आज हम आपको बताएंगे आलिया भट्ट की अपकमिंग फिल्म के बारे में, जिसका नाम है gangubai Kathiawadi और उसका जो teaser है वो जारी हो चुका है। ये मूवी जो है एक लाइन से बहुत ही फेमस हो चुकी है और वो लाइन है, कुंवारी आपने छोड़ा नहीं और श्रीमती किसी ने बनाया नहीं। जी हाँ, बिल्कुल हम आपको बताएंगे कि इसके teaser में आखिर क्या छुपा है और ये फिल्म आपको देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। ये वीडियो सुनने के बाद आप ज़रूर ही ये डिसाइड कर पाएंगे। तो चलिए बात करते हैं इस फिल्म की एक्ट्रेस की। बॉलीवुड एक्ट्रेस आलिया भट्ट की अपकमिंग फिल्म gangubai Kathiawadi का teaser बुधवार को जारी किया गया था। आलिया भट्ट, जिसे सभी जानते हैं, बहुत ही अच्छे से जानते हैं, इनकी पहली फिल्म में ये नज़र आई थी स्टूडेंट ऑफ the year में, जिस मूवी के कारण इन्हें काफ़ी फेम मिला था। teaser को देखने के बाद आप बिल्कुल ही जान सकते हैं कि आलिया का जो अवतार है इस बार वो एकदम ही न्यू लुक है और वो बहुत ही ज़्यादा देखने लायक है। इस मूवी में वह मुंबई के रेड लाइट एरिया कमाठीपुरा की मालकिन बनी हुई हैं। पूरे teaser में सिर्फ आलिया ही छाई हुई हैं और उनके बेहतरीन डायलॉग्स सुनने को मिलते हैं। इस फिल्म के teaser की शुरुआत में एक छोटा सा वॉइस ओवर होता है जिसमें सुनने को मिलता है, जिसमें कहा जाता है कि कहते हैं कमाठीपुरा में कभी अमावस की रात नहीं होती क्योंकि वहाँ गंगू रहती है। जी बिल्कुल सही पहचाना, इस मूवी में एक कोठे वाले की सच्चाई को उजागर किया गया है। वो डायलॉग बोलने के बाद आलिया भट्ट की एंट्री होती है, जिन्होंने एक से बढ़कर एक डायलॉग बोले हैं। वह कहती हैं, गंगू चांद थी और चांद ही रहेगी। teaser में आलिया का अंदाज काफ़ी आकर्षक है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि उन्होंने जो डायलॉग्स कहे हैं। आलिया कहती हैं, इज्जत से जीने का किसी से डरने का नहीं, न पुलिस से, न एमएलए से और ना ही मंत्री से, किसी के बाप से नहीं डरने का। उसके बाद वे कहती हैं, ज़मीन पर बैठी बहुत अच्छी लग रही है तू, आदत डाल ले क्योंकि तेरी कुर्सी तो गई। teaser के अंत में आलिया बोलती हैं, मैं gangubhai प्रेसिडेंट कमाठीपुरा, कुंवारी आपने छोड़ा नहीं और श्रीमती किसी ने बनाया नहीं। ये सब जानने के बाद ज़रूर आप जानना चाहेंगे कि इस फिल्म का निर्देशन किसने किया है। तो हम आपको बता दें, फिल्म gangubai Kathiawadi का निर्देशन sanjayleela बंसाली ने किया है। इस फिल्म की कहानी हुसैन जैदी की किताब माफिया क्वींस ऑफ मुंबई के एक चैप्टर पर आधारित है। यह फिल्म 30 जुलाई 2021 को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। इस फिल्म का ऐलान पिछले साल मार्च में किया गया था, लेकिन कोरोना महामारी के चलते सारे शूटिंग है जो वो बंद हो गई थी, सिनेमाघर भी बंद हो गए थे, इसलिए पिछले साल अक्टूबर में फिर से इसकी शूटिंग चालू की गई थी। इस फिल्म में आलिया भट्ट ने पहली बार एक माफिया क्वीन का किरदार निभाया है। इसके तेवर जो हैं वो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहे हैं। बात करें इस फिल्म के डायरेक्टर sanjayleela भंसाली की, तो संजय हर चीज़ को लार्जर देन लाइफ दिखाने के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने आलिया को भी उसी अंदाज में प्रदर्शित किया है। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये मूवी कब रिलीज़ होगी। बीते कुछ दिनों में वैसे ही एक के बाद एक नई फिल्मों की रिलीज़ डेट जारी होती ही जा रही है और इस teaser वीडियो के साथ संजय ने साफ कर दिया है कि उनकी ये फिल्म 30 जुलाई को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। आपको बताते हैं कि आलिया भट्ट का वेश कैसा रहेगा। बात करें आलिया भट्ट के लुक की, तो उन्हें एक बड़ी बिंदी और बाएं गाल पर मस्से के साथ काफ़ी हद तक हकीकत के करीब ले जाने की कोशिश की गई है। हालांकि teaser में उन्हें ज़्यादातर जगह सफ़ेद साड़ी में दिखाया गया है, लेकिन इसके साथ भी संजय ने एक्सपेरिमेंट किया है और उन्हें सफ़ेद साड़ी में भी अलग-अलग ढंग से पेश करने की काफ़ी कोशिश की गई है। हाथों में चूड़ियाँ, बालों में गजरा और नाक में नथ पहने आलिया भट्ट काफ़ी प्रभावी नजर आ रही हैं। teaser के कमेंट बॉक्स में दर्शकों का प्यार भी उमड़ता हुआ दिख रहा है। हालांकि फिल्म के ट्रेलर में और क्या कुछ देखने को मिलेगा, इसका इंतज़ार तो सभी को करना होगा। बता दें कि आलिया भट्ट की फिल्म gangubai Kathiawadi वास्तविक घटनाओं और किरदारों पर आधारित है। फिल्म को पिछले साल रिलीज़ किए जाने की खबरें थी, लेकिन कोविड के चलते मेकर्स फिल्म को समय पर रिलीज़ नहीं कर पाए, ऐसा हम आपको पहले ही बता चुके हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये रिव्यू? अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया तो प्लीज़ लाइक बटन को क्लिक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।